बिहार में लाख दावों के बाद भी कई ऐसे गांव और छोटे शहर हैं जहां पर Power Cut से लोगों की जिंदगी बेहाल हुई पड़ी है। बारिश के मौसम की शुरुआत में ही इसका असर भी आपको गांवों में दिखने लगा होगा। यह भी तब जबकि मानसून की एंट्री अभी नहीं हुई है। यह समस्या किसी एक साल की नहीं है, बल्कि हर बार यही होता है और लोग परेशान होते हैं। लेकिन अब शायद बिहार में ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि इसे लेकर पक्का इंतजाम किया जाने लगा है। वो कैसे, हम आपको बताते हैं। बिहार के बिजली उपभोक्ताओं के लिए एक और बड़ी खुशखबरी है। दरअसल पटना जिले के बाढ़ स्थित एनटीपीसी के स्टेज एक की 660 मेगावाट वाली दूसरी यूनिट का बॉयलर लाइट अप टेस्ट शनिवार को सफलतापूर्वक पूरा हो गया। वित्तीय वर्ष 2022-23 में ही इस यूनिट से व्यावसायिक उत्पादन आरंभ हो जाएगा। इस यूनिट से बिहार को 402 मेगावाट बिजली मिलेगी, जिसके बाद बिहार में बिजली की उपलब्धता और अधिक बढ़ जाएगी। इससे छोटे शहरों और गांवों में भी Power Cut से लोगों को निजात मिलने वाली है। पिछले पांच से छह वर्षों में बिहार में बिजली की उपलब्धता लगातार सुधरी है, ये कहने की बात नहीं है। इसका उदाहरण आप भी देख रहे होंगे। इस प्रोजेक्ट के संबंध में बाढ़ एनटीपीसी के मुख्य महाप्रबंधक ने जानकारी दी कि नवंबर 2021 से ही स्टेज एक की पहली यूनिट से बिहार को बिजली आपूर्ति होने लगेगी। दूसरी यूनिट के व्यावसायिक उत्पादन आरंभ हो जाने के बाद आपूर्ति और भी अधिक बढ़ जाएगी। यहाँ 660 मेगावाट की तीन यूनिट से 1980 मेगावाट का उत्पादन हो रहा है। स्टेज टू की यूनिट चार और पांच से 2014 में ही शुरू हो चुका है। स्टेज एक की पहली यूनिट नवंबर 2021 से उत्पादन में है। बाढ़ के स्टेज दो यूनिट की 90.8 प्रतिशत बिजली और स्टेज एक की यूनिट से साठ दशमलव नौ एक प्रतिशत बिजली बिहार को आवंटित होती है। वर्तमान में एनटीपीसी से बिहार को पाँच हजार तीन सौ इकसठ मेगावाट बिजली उपलब्ध कराई जा रही है। लाइन अप टेस्ट सफल रहने पर एनटीपीसी पूर्वी क्षेत्र एक के क्षेत्रीय कार्यकारी निदेशक शीतल कुमार और मुख्य महाप्रबंधक असीत दत्ता ने बाढ़ एनटीपीसी टीम को बधाई दी है। औरंगाबाद के नबीनगर प्लांट से भी बिजली की उपलब्धता बढ़ी है। दूसरी तरफ बक्सर के चौसा में भी ताप विद्युत गृह का काम तेजी से चल रहा है। अब ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि पटना जिले के बाढ़ स्थित एनटीपीसी के स्टेज एक की 660 मेगावाट वाली दूसरी यूनिट का बॉयलर लाइट अप टेस्ट जब सफलतापूर्वक पूरा हुआ है तो इसके बाद बिहार में छोटे शहरों और गांवों में बिजली कट की समस्या से लोगों को निजात जरूर मिलेगी। हालांकि अभी आप देख सकते होंगे कि किस प्रकार बिहार के छोटे-छोटे गांवों या फिर अन्य छोटे शहरों की हालत देख लें तो बरसात की शुरुआत है और ऐसे में ही रात में आधी रात को या फिर दिन में कभी भी बिजली चली जाती है और यह सिलसिला दिन भर और रात भर लगा रहता है। ऐसे में गर्मी और उमस से लोग परेशान होते हैं तो वहीं दूसरी ओर कई तरह की अन्य समस्याएं भी उत्पन्न होने लगती हैं। बिहार सरकार भी इन हालातों को समझती है और यही कारण है कि अब बिजली कट के समस्या से आपको जल्द ही निजात मिलने वाली है। बने रहें Live Cities के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।